दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Eazy Indian Kitchen में। Hi friends, welcome back to your channel Eazy Indian Kitchen E A Z Y. आज हम बनाएंगे egg kofta. जिस तरह से कोफ्ते को बना के हम क्रीमी करी डालते हैं उसके ऊपर, उसी तरह से हम eggs के ऊपर आज इतनी एक स्वाद सी करी बना के डालेंगे। उसके लिए चलिए चार अंडे हम बॉईल कर लेते हैं। बॉईल करने के बाद हम उन्हें छील के बीच में से काटेंगे। करी के लिए हमने एक बड़ा टमाटर ले लिया है और जब हम ग्रेट करेंगे, जो एक्सेस ऊपर से अगर कोई छिलका रह जाए तो उसे हम बाहर निकाल लेंगे, उसे नहीं लेंगे। टेन टू ट्वेल्व garlic cloves लिए हैं, उसे भी हम ग्रेट कर लेंगे और इसी टमाटो के साथ मिक्स कर लेंगे। दो हरी मिर्चें मैंने बारीक काट ली हैं। आप चाहें तो और स्पाइसी बनाने के लिए कम या ज़्यादा ले सकते हैं आपके चॉइस के हिसाब से। इस ग्रेटेड garlic को मैं मिक्स कर लूँगी tomato के साथ ही। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरे नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। हम eggs को बीच में से काट लेंगे और उनका योक अलग कर देंगे, क्योंकि हम सिर्फ वाइट वाले को फ्राई करेंगे। दोस्तों, अगर recipe पसंद आए तो लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और family के साथ शेयर कीजिएगा। योक मैंने सारे निकाल लिए हैं और अब हम इस वाइट एग को फ्राई करेंगे ऑयल में। उसके लिए तवे पे तेल डालेंगे। फ्लैट है ना, आधा मैंने काटा है eggs को, तो फ्लैट सरफेस होना बेटर है, तो इसलिए तवा ले लिया है, आयरन का तवा है। उसके ऊपर हम तेल डाल के थोड़ा सा नमक डाला है ताकि छींटे ना आए और उसको हम फ्राई करेंगे जब तक नीचे का गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ज़्यादा फ्लेम को हाई नहीं रखेंगे।
ताकि eggs जले ना। गोल्डन रहने के बाद हम उसे बाहर निकाल लेंगे eggs को। अब गोल्डन हमारे eggs नीचे से टर्न हो गए हैं और अब हम इसे निकाल लेंगे। निकालने के बाद जब ये अभी गर्म ही है तो इसके ऊपर हम cheddar cheese को ग्रेट करेंगे। चीज़ को ग्रेट करने के बाद हम उसकी ग्रेवी अब तैयार करेंगे। देखिए कितना सुंदर लग रहा है गोल्डन eggs. इसी तेल में हम tomato को फ्राई करेंगे। आप ज़्यादा हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। जब tomato पूरा फ्राई हो जाए, तेल छोड़ने लगे तो हम येलो योक मिक्स कर लेंगे उसके साथ। और तेल अगर लगे कि कम है तो हम और एक चम्मच ऐड कर देंगे। एग योक को हम अच्छी तरह से मैश करके tomato की जो फ्राई हुई हुई करी बनी है उसके साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसमें ज़्यादा कुछ मसाला नहीं डालना है, सिर्फ स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी काली मिर्च। Tomato को अच्छी तरह से फ्राई करने के बाद इसको योक को डाल दीजिएगा। अगर लगे कि थोड़ी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है तो आप पानी ऐड कर लें। थोड़ा सा black pepper और स्वाद अनुसार नमक आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम गैस की फ्लेम ऑफ कर सकते हैं इस वक्त। और अब हम एक चम्मच mayonnaise इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करके इस गरम क्रीमी जो बैटर है बना उसे हम eggs के ऊपर पलट देंगे। जिस तरह से कोफ्ते के ऊपर हम पलटते हैं उसी तरह से एग के ऊपर फ्राइड eggs जो हमने किए हैं उसके ऊपर पलट देंगे। तभी इसका नाम egg kofta रखा है। अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम इस गरम बैटर को eggs के ऊपर पलट देते हैं। गरम गरम सर्व करने से बहुत ही स्वाद लगेगा।
अब हम इसको गार्निश करेंगे। उसी तवे पे मैंने थोड़ा सा काट लिया है प्याज और थोड़ा सा capsicum. उसी तवे के ऊपर तेल डाल के हम एक पोच बनाएँगे। उसके ऊपर हम ये कटा हुआ प्याज और capsicum डालेंगे। दो या तीन चम्मच जितना आपने काटा है उतना, उससे थोड़ा हमको यूज़ करना होगा। इसके ऊपर हम थोड़ा सा नमक, मिर्च डाल के इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा सा मैंने garlic और अनियन का पाउडर रेड चिली के साथ मिक्स करके रखा हुआ है, वही मसाला मैं इसमें डालूँगी। थोड़ा सा black pepper, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर के साथ मैंने garlic और अनियन का पाउडर मिक्स किया हुआ है, वो मैंने इसमें डाला है। और अब हम इसको थोड़ा सा तेल इसके ऊपर डालते हुए इसे कुक करेंगे। अंदर से जो योक है पोच का, वो हाफ कुकड ही रहेगा। हमें ऐसे फ्राई करना है। थोड़ा सा तेल वाइट योक, योक को नहीं, वाइट पार्ट को थोड़ा सा हम कुक कर लेंगे एग का, और अंदर से योक हाफ कुक्ड रहेगा और उसके, उसको हम गार्निश करेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। थोड़ा ऑयल साइड साइड से ऊपर डालने से वाइट पार्ट कुक्ड हो जाएगा। अब हम इसको उसके ऊपर जो हमारी करी है उसके ऊपर हम गार्निश कर देंगे। इसके ऊपर हम फिर से थोड़ा सा चीज़ ग्रेट करेंगे और ये हमारे सर्व करने के लिए रेडी है। देखने में ही बहुत टेस्टी लग रही है। आप ज़रूर से इसको ट्राई कीजिएगा। मैं इसको garlic ब्रेड के साथ सर्व कर रही हूँ।
थोड़ा सा ये येलो योक जो है उसका, उसके ऊपर डालने से और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप भी ज़रूर से इसको ट्राई कीजिएगा and do take good care of yourself. Till my next video then bye bye.